क्या आपके फ़ोन का कैमरा भी ओपन नहीं हो रहा है? जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है? Camera error, please restart camera to continue, okay करके एरर आ रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन के कैमरा को ओपन नहीं कर पा रहे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, अगर आपको भी अपने कैमरा को ओपन करने में ये एरर आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल दो ऐसी सेटिंग बताऊंगा, जिन दो सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं लाइव प्रूफ के साथ आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो पहली सेटिंग करनी है आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहला बनी, दूसरा बनी, तीसरा ऑप्शन दिख रहा होगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकालेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में कैमरा एप्लीकेशन को ढूंढ के निकालना है। जैसे कि यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा, जैसे कि आप देख रहे हैं कैलेंडर के साथ ही मेरा कैमरा है, तो आपको कैमरा पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप कैमरा पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ओपन का, डिसेबल का, फोर स्टॉप का। तो नीचे आएंगे notification, permission, storage and KG. तो सबसे पहले आपको यहाँ पर तीसरा ऑप्शन फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके मोबाइल फोन के कैमरा में छोटे मोटे ग्लिच होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो ये आ गई पहली सेटिंग। फिर आपको दूसरी सेटिंग करनी है, आपको नीचे स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर केची का। तो यहाँ पर आपको हरगिज पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, आपको पहले क्लियर केची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची कर देंगे उसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना। तो ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग क्या करनी है, अपने मोबाइल फोन में आपको अपने फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर को। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो लास्ट पर आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार स्टार्ट कर देना है। तो जैसे ही आप अपने फोन को एटलीस्ट एक बार स्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो अब आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन आएगा वाइल यूजिंग द ऐप, आपको वाइल यूजिंग द ऐप के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको आएगा अल्ट्रा वाइड एंगल मोड, तो आपको इस डब्बे के सेंटर पर क्लिक करना है। तो ये आपके सामने कैमरा आपका ओपन हो जाएगा। अभी मैं आपके सामने एक फोटो क्लिक करके दिखाना हूँ, ये देखिए मैंने अपने हाथ का फोटो भी उठा लिया। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल फोन में कैमरा की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.